हलो फ्रेंज, अक्सर कहा जाता है कि जब भी कोई मा प्रेगनेट होती है, तो पूरी बॉड़ी के अंदर काफी ज्यादा चेंज जाते हैं, बॉड़ी काफी ज्यादा घटने या बढ़ने रखती है, हॉर्मोन्स चेंज होते हैं, मेंटालिटी चेंज होती है और उसी के साथ साथ महिला की रंगत भी चेंज हो जाता है, इसी ने कहा जाता है कि जब भी कोई महिला प्रेगनेट होती है, तो उसकी बुद्धी माने भी क आप सोच आए होंके कि बुद्धी मानी से क्या लॉजिक है? बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है. अपने आपको किस तरीके से टूइट करना है, कौन सा खाना खाना है, हील्स पहननी है या फिर नहीं पहननी है, किस तरीके के कपड़े उनकी बॉड़ी के लिए ज्यादा अच्छे रहेंगी? हम अपने स्टायल स्टेटमेंट को एक पासे रख के अपने आपको हेल्दी बनाने की कोशिश करते हैं और उन्हीं चीज़ों को प्रफर करते हैं जो हमारी बॉड़ी के लिए सबसे ज्यादा अच्छी होती हैं तो ये बुद्धी माने की ही निशानी होती है, जब भी कोई महला गर्बवती होती है तो वो काफी ज्यादा बुद्धी मान हो जाती है, सारी चीजों को काफी अच्छे तरीके से मैनेज करना सीख जाती है फिर चाहे वो अपने घर के कामकाज को मा बनने से पहले सही तरीके से करती हो या फिर ना हो जब भी वो मा बनने वाली होती है तो सारी समझदारी उसे मा बनने के साथ साथ विरासत में मिल जाती है इसलिए अगर आप भी मा बनने वाली है तो आपको घबरानी ही कोई ज़रूरत नहीं है हो सकता है कि अपने बच्चे की देखभाल करते समय आप से कुछ गलतियां हो जाए लेकिन गलतियों का होना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि गलतियां वही करते हैं जो काम करते हैं इसलिए इस वीडियो को देखिए और अपने व्यूस को हमाय साथ शेयर करिए मेरी ब्यूटी और हैथ से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजे